गुड इवनिंग प्यारे बच्चों, how are you? आप सभी लोग कैसे हो? हमें उम्मीद करते हैं आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और जबरदस्त होंगे, पढ़ाई लिखाई अच्छे से चल रही होगी। तो एक क्लास नाइन्थ का क्या, क्लास नाइन्थ का chapter one matter in surrounding, क्या मैटर इन आवर सराउंडिंग, हमारे चारों तरफ के पदार्थ यानी मैटर इन आवर सराउंडिंग का आज हमारा ये दूसरा वीडियो है। इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं किन किन टॉपिकों को, तो वो आप ध्यान देंगे। पहला टॉपिक है Physical Nature of Matters, दूसरा टॉपिक है characteristics of particle of matter, तीसरा है State of Matter. एक वीडियो और लाने वाले हैं हम, तीन वीडियो में हम चैप्टर वन को क्या करेंगे, कंप्लीट कर देंगे। ये हमारा जैसे एक प्रकार से एक फास्ट रिवीजन टाइप का हो जाएगा। अभी हाफ ईयरली एग्जाम होने वाला है आप सभी का, तो हम इस तरीके से दे रहे हैं। उसके बाद फिर से हम एक्सप्लेन करेंगे, Ncert के सारे क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे और हर तरीके के प्रॉब्लम को आपके सामने रखा जाएगा और सॉल्व किया जाएगा। ठीक, तो अभी हम स्टार्ट करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए अपने पहले टॉपिक को, Physical Nature of Matters, यानी कि मैटर का Physical Nature क्या है। क्या मैटर का Physical Nature क्या है? Physical Nature का मतलब यही होता है कि जिस नेचर को, क्या जिस नेचर को हम अपने सेंस आर्गन द्वारा समझ लें, क्या सेंस आर्गन द्वारा समझ लें, वो हमको दिखाई दे, क्या दिखाई दे, समझ लें। अब जैसे, जैसे हमारे पास है दूध है, क्या है दूध है, और वो क्या हो रहा है, धीरे धीरे दही में बन जा रहा है, तो उसके अंदर क्या हो रहा है, एक केमिकल चेंज हो रहा है। क्या हो जा रहा है, एक केमिकल चेंज हो रहा है, जिसको हम क्या कर सकते हैं, देख नहीं पा रहे, उसको हम केवल फर्स्ट स्टेज और लास्ट स्टेज देख रहे हैं, बीच में उसके अंदर क्या क्या हो रहा है वो चीज़ समझ में नहीं आती है। क्या हो रही है, वो चीज़ समझ में नहीं आती है। तो यहाँ पर तमाम तरीके की फिजिकल और केमिकल प्रॉपर्टी है। जैसे कोई चीज़ सड़ रही है तो उसमें से क्या हो रही है, अलग अलग तरह की गैसें निकल रही है। क्या है, गैसें निकल रही है। तो जो सड़ रही है वो तो हमको दिखाई दे रही है, लेकिन उसके अंदर जो गैस का फॉर्मेशन हो रहा है वो एक तरह का केमिकल प्रॉपर्टी है जो हमारे समझ में नहीं आ रहा है। लेकिन फिजिकल प्रॉपर्टी वो होती है जिसको हम आसानी से अपने सेंस आर्गन द्वारा क्या कर सकते हैं, अंडरस्टैंड कर सकते हैं, समझ सकते हैं। तो जरा देखेंगे Physical Nature of Matters को, क्या देखेंगे Physical Nature of Matters को। तो पहला, matter is made up of particle. क्या है, matter is made up of particle. Concept clear है, मैटर छोटे छोटे पार्टिकल से बना होता है। Matter is made up of particle. जैसे देखिए हमारे सामने क्या है, ये हमारे सामने इतनी बड़ी मान लो क्या है हमारे पास, लोहे की सीट है। क्या है, लोहे की सीट है, लोहे की चादर है। अब हम क्या कर रहे हैं, इसको हम काट रहे हैं। क्या कर रहे हैं, काट रहे हैं, छोटा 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 छोटा। एट लास्ट में एक बारीक सी सीट आएगी, तो हम क्या कहेंगे कि छोटे छोटे पार्टिकल से मिलकर मैटर बना होता है। क्या कॉन्सेप्ट क्लियर है, मैटर छोटे छोटे पार्टिकल से मिलकर बना होता है, कोई समस्या नहीं होनी चाहिए। किसी भी मैटर को, चाक है उसको आप तोड़ते जाओ तोड़ते जाओ, एट लास्ट में उसके छोटे छोटे पार्टिकल मिलेंगे, बस यही कॉन्सेप्ट है कि matter is made up of small particle. छोटे छोटे पार्टिकल से मिलकर एक बड़ा मैटर बनता है। क्या? छोटे छोटे पार्टिकल्स। आपने बायोलॉजी में पढ़ा होगा, cell is the smallest unit of life. C E double L cell, cell is the smallest unit of life. हमारे जीवन का, मनुष्य जीवन का, या फिर किसी पेड़ पौधे की बात करें, सबके जीवन का जो सूक्ष्मतम इकाई है, स्मॉलेस्ट चीज है, वो होता है एक सेल। क्या है? एक सेल। लाखों सेल, करोड़ों सेल मिलकर किसी एक ऑर्गेनिज्म, किसी एक जीव को क्या करते हैं, क्रिएट करते हैं। तो इसी तरह जो एक स्मॉलेस्ट पार्टिकल होता है वही क्या होता है, ढेर सारे स्मॉलेस्ट पार्टिकल क्रिएट करके एक मैटर का क्या करते हैं, फॉर्मेशन करते हैं। क्या करते हैं? फॉर्मेशन करते हैं। हम समझ रहे हैं matter is made up of particle. हम बता रहे हैं बेटा, बिना पार्टिकल के मैटर नहीं बनेगा। कॉन्सेप्ट क्लियर है, बिना पार्टिकल के मैटर नहीं बनेगा, कुछ न कुछ रहना चाहिए। क्या कुछ न कुछ रहना चाहिए, यानी कि सामने हमारे कोई न कोई पार्टिकल आना चाहिए। ठीक, दिमाग में कोई मैटर बन गया वो अलग बात है, वो दिमाग तक ही सीमित रहेगा, लेकिन वो केमिस्ट्री वाला मैटर नहीं हो पाएगा। क्यों? क्योंकि वह दिमाग का मैटर है, दिमाग में ही रह जाएगा। उस दिमाग वाले मैटर में कभी पार्टिकल नहीं आता है। क्या? कभी पार्टिकल नहीं आता। दिमाग वाला मैटर क्या होता है? अरे जैसे हमने किसी के ऊपर गुस्सा कर दिए और दिमाग में सोच लिए जो है अब क्या है कि हम उससे अब दोस्ती ख़त्म कर लेंगे और वो जो है हमको जो है अच्छा नहीं लगता, हमारा दोस्त हमारे साथ अच्छा बिहेवियर नहीं करता, हमको बुक नहीं देता। यह भी एक मैटर है हमारे दिमाग में। क्या है? एक मैटर है। इस मैटर्स में क्या होता है, पार्टिकल नहीं होते, इसलिए इसको हम मैटर नहीं कह सकते हैं। क्या कह सकते हैं? मैटर नहीं कह सकते हैं। दूसरी बात, particle of matter are very small. दो ही जो है Physical Nature होते हैं। क्या है? दो ही Physical Nature होते हैं जो समझने के लिए आसानी से क्या होते हैं, दो ही Physical Nature है। उसके बाद आगे हम समझेंगे, यहाँ है particle of matter are very small. पहली बात तो ये बताया गया है कि जो भी मैटर बनते हैं वो पार्टिकल से मिलके बनते हैं। क्या? जो भी मैटर बनते हैं वो पार्टिकल से मिलके बनते हैं। दूसरी बात क्या होती है, मैटर के पार्टिकल बहुत स्मॉल होते हैं। क्या होते हैं? बहुत स्मॉल। Ncert में लिखा हुआ है matter are how can small, मतलब मैटर कितना स्मॉल है। क्या? मैटर कितना स्मॉल है। तो हम क्या लेते हैं, हम एक बीकर लेते हैं। क्या लेते हैं? एक बीकर लेते हैं और इसमें क्या लेते हैं, हम क्या लेते हैं, पानी लेते हैं। मान लो हमारे पास सौ एम एल है। क्या है? सौ एम एल क्या है, वाटर है। और इसमें हमने कितना, मात्र एक क्रिस्टल, आप समझ सकते हो वन एम, वन एम एम, ठीक है, वन मिलीग्राम, ठीक। या फिर आप ऐसे समझ लो कि एक छोटा सा क्रिस्टल, एक छोटा सा क्रिस्टल हमने इसमें ऐड कर लीजिए, ऐसा समझ लो कि बहुत स्मॉल है। उसके बाद हम क्या करेंगे, दूसरा बीकर लेंगे, ठीक। अब यहाँ से हम एक टेस्ट ट्यूब इसमें डालेंगे जो आपकी एक्टिविटी दी गई है। अब देखेंगे यहाँ एक टेस्ट ट्यूब फिर डालें तो यहाँ भी क्या है, पर्पल कलर दिखेगा। फिर इसमें से एक टेस्ट ट्यूब हम दूसरे में डालेंगे तो इसमें भी पर्पल कलर दिखेगा। तो मेन चीज ये है कि Matter के पार्टिकल बहुत स्मॉल होते हैं, बहुत छोटे होते हैं, बहुत छोटे होते हैं, ठीक। अब देखो पहली चीज Matter जो भी बने होते हैं वो पार्टिकल से बने होते हैं। दूसरी चीज Matter के पार्टिकल बहुत स्मॉल होते हैं, बहुत छोटे होते हैं, उनको हम अपने जो है आंखों द्वारा क्या होता है बिना किसी लेंस के हेल्प से उसको नहीं देख सकते हैं। अब ये हो गया हमारा जो है पहला point clear, physical nature of matter. क्या Physical Nature of Matter, हम समझ रहे हैं कि फिजिकल नेचर समझ में आया होगा। दो ही नेचर है। पहला चीज है याद करेंगे, पहला क्या है, Matter छोटे छोटे पार्टिकल से बना होता है। Matter किससे बना होता है, पार्टिकल से। पार्टिकल बहुत छोटे होते हैं। अब हमारे पास आता है characteristics of particle of matter. Matter के पार्टिकल का कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है? कैरेक्टरिस्टिक्स का मतलब होता है लक्षण। क्या होता है, लक्षण। क्या होता है, लक्षण। यानी कि लक्षण का मतलब होता है जैसे ये समझ लो कि कैसे हमको पता चलेगा कि यह Matter है, क्या कैसे पता चलेगा कि यह Matter है। जैसे अगर हम कह दें आपको कि यह जो है जानवर है या फिर यह गाय है या फिर यह बकरी है, तो आप कहोगे कि अगर वह गाय होगी तो उसके पास सींग होगी और उसके पास जो है चार पैर होंगे, उसके पास एक पूंछ होगी, उसके पास दो आंख होगी, ठीक है। और इस तरीके से अगर हमने कह दिया कि यह जो है भैंस है तो उसके भी लक्षण होते हैं कि भैंस है तो भैंस के पास चार खुर होते हैं, चार पैर होते हैं, ठीक है, दो सींग होती है। तो इसी तरीके से Matter के क्या लक्षण है, क्या कैरेक्टरिस्टिक्स है, क्या पहचान है कि यह Matter है, क्या क्या पहचान है कि यह Matter है। तो Matter भी अपनी खुद की कुछ पहचान रखता है, क्या खुद की कुछ पहचान रखता है, जिसे हम कहते हैं characteristics of particle of matters. तो पहली पहचान क्या है, particle of matter are have space between them. Matter के पार्टिकल के बीच में स्पेस होते हैं। क्या Matter के पार्टिकल के बीच में स्पेस होते हैं, यानी कि एक पार्टिकल यहाँ है, दूसरा पार्टिकल यहाँ है, तीसरा यहाँ है, तो इनके बीच क्या होते हैं, स्पेस होते हैं, छोटे छोटे जगह होते हैं। लेकिन अगर हम बात करें सॉलिड लिक्विड गैस की, क्या बात करें, सॉलिड लिक्विड है और गैस की बात करें तो सॉलिड में स्पेस सबसे कम होता है, लिक्विड में उसके कंपैरिजन में ज़्यादा होता है, गैस में उसके कंपैरिजन में सबसे ज़्यादा होता है। यानी Matter के पार्टिकल के बीच में क्या होता है, जो स्पेस होता है वो सॉलिड में सबसे कम होता है, लिक्विड में उससे ज़्यादा होता है, गैसियस में सबसे ज़्यादा होता है, ठीक। अब देखो पहला यही था, particle of matter है स्पेस बिटवीन देम, उनके बीच क्या होते हैं, Matter के सभी पार्टिकल के बीच क्या होते हैं, स्पेस होते हैं।
दूसरी चीज, particle of matter are the continuous moving. दूसरा क्या है, मैटर के पार्टिकल लगातार क्या करते हैं, कंटिन्यूअस मूव करते रहते हैं। क्या करते रहते हैं, मूव करते रहते हैं। तो ये कैसे क्लियर होगा, देखिए आपने देखा है कि जब आप क्या करोगे, धुएं को देखोगे तो क्या होता है, जिग जैग मोशन करता है। क्या करता है, जिग जैग मोशन करता है। और अगर आपको देखना है किसी लिक्विड का मोशन, तो जैसे क्या है, आपके पास वाटर है, क्या है, वाटर है। वाटर में आप क्या करो, एक ड्रॉप नील डाल दो। क्या डाल दो, नील, वही जो कपड़े में लगाते हैं, क्या जो कपड़े में लगाते हैं, एक ड्रॉप डाल दो। उसके बाद देखो वाटर के पार्टिकल का जिग जैग मोशन दिखाई देगा। क्या देगा, वाटर के पार्टिकल का जिग जैग मोशन दिखाई देगा आपको, ठीक है। आपको इस तरीके से जिग जैग मोशन दिखाई देगा। तो जो सॉलिड के पार्टिकल है उनके पार्टिकल के बीच इस तरीके का मोशन नहीं होता है, बहुत थोड़ा सा वाइब्रेशन मोशन होता है, लेकिन लिक्विड के पार्टिकल ज़्यादा करते हैं और गैस के पार्टिकल सबसे ज़्यादा मोशन करते हैं, वो ज़्यादा जिग जैग मोशन करते हैं। उसके बाद तीसरा हमारा क्या है, कैरेक्टरिस्टिक्स है, particle of matter attract to each other. देखिए बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, particle of matter attract to each other. Matter के पार्टिकल एक दूसरे को पकड़ के रखे रहते हैं। क्या पकड़ के रखे रहते हैं। अगर मैटर के पार्टिकल एक दूसरे को अट्रैक्ट न करे, पकड़े न, एक दूसरे को होल्ड न करे, तो क्या है, मैटर का एक बड़ा साइज मिल पाएगा। चाक के अगर छोटे छोटे पार्टिकल अगर एक दूसरे को अट्रैक्ट न करे, एक दूसरे को बाइंड न करे, तो क्या चाक का हमको एक बड़ा टुकड़ा मिल पाएगा? नहीं मिल पाएगा। अगर जो गोल्ड हमारे पास इतना बड़ा दिख रहा है, क्या जो हमारे पास इतना बड़ा गोल्ड दिख रहा है, अगर इसके छोटे छोटे पार्टिकल एक दूसरे को अट्रैक्ट नहीं करेंगे, चिपका के नहीं रखेंगे, तो क्या इतना बड़ा मिल पाएगा? नहीं मिल पाएगा। तीसरी कैरेक्टरिस्टिक्स है particle of matter to attract to जो है ईच अदर, एक दूसरे को अपने पार्टिकल को अट्रैक्ट करते हैं, आकर्षित करते हैं, बुलाते हैं, अपने पास बैठाते हैं, बातचीत करते हैं, हाथ मिलाते हैं, खाते पीते बैठते सोते हैं, भाई तुम भी मैटर हम भी मैटर, हम सब एक साथ रहेंगे, ठीक। अब ये आपको हाथ पकड़ वाला जो उसमें दिया है Ncert में ना, ऐसे ऐसे पकड़ो करके जो है, तो ये क्या होते हैं, एक दूसरे को अट्रैक्ट करते हैं। अगर अट्रैक्ट न करते हैं, एक दूसरे को पकड़ते न, होल्ड न करते, तो क्या एक बड़ा मैटर मिल पाता हमको? नहीं मिल पाता। क्या नहीं मिल पाता, किसी भी हाल में नहीं मिल पाता। क्यों? क्योंकि जब अट्रैक्ट नहीं करते। लेकिन बात यह है कि सॉलिड के पार्टिकल के बीच क्या होता है, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन ज़्यादा होता है। क्या फोर्स ऑफ अट्रैक्शन ज़्यादा होता है। लिक्विड के बीच क्या होता है, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन थोड़ा कम होता है। गैसियस के बीच क्या होता है, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन सबसे कम होता है। क्या होता है, सबसे कम होता है। तो ये हमारे थे क्या, physical nature of matter, characteristics of particle of matters. अगर समझ में आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। क्या समझ में आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और एक बार कमेंट में लिख दीजिएगा सर समझ में आ गया। उसके बाद आगे हम बात करने वाले हैं, आगे बात करने वाले हैं State of Matter की। क्या State of Matter की? तो पहले वीडियो में हमने आपको बताया था मैटर के फाइव स्टेट होते हैं। क्या होते हैं? फाइव स्टेट होते हैं। तो अब हम इसको क्या करेंगे, थोड़ा इरेज करेंगे और आप लोग इसको नोट करेंगे, ठीक। तो मैटर के कितने स्टेट हमने आपको बताए थे? फाइव स्टेट के बारे में हमने बताया था। कौन कौन सा स्टेट था? पहला था सॉलिड, दूसरा था लिक्विड, तीसरा था गैस। क्या? सॉलिड, लिक्विड, गैस कितने थे? पहला हमारा क्या था? पहला हमारे पास क्या था? सॉलिड था। क्या था? सॉलिड था। दूसरा हमारे पास क्या था? लिक्विड था। पहला हमारा क्या था? सॉलिड था। दूसरा हमारा क्या था? लिक्विड था। तीसरा हमारा क्या था? गैस था। चौथा हमारा क्या था? प्लाज्मा था। पांचवा हमारा क्या था? B E C, Bose Einstein condensate. तो ये हमारे पास पांच State of Matter है, फाइव स्टेट ऑफ मैटर्स। तो बेटा आपको हमने बताया है पहले वीडियो में, यहाँ पर टाइम वेस्ट नहीं करेंगे। चौथा और पांचवा जो State of Matter है, this is for your knowledge, ये आपकी जानकारी के लिए है, ठीक है। ये किसके लिए है? आपकी जानकारी के लिए है। बाकी तीन स्टेट जो है सॉलिड, लिक्विड और गैस, आपके स्टडी के लिए है, आपके अध्ययन के लिए है। तो इसके बारे में हमने पहली वीडियो में डिस्कस किया था। अगर आपने वीडियो नहीं देखा है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक हम दे दे रहे हैं, आप वीडियो को देख लेंगे। पहले पहला वीडियो देख लेंगे और उसके बाद फिर दूसरा देखेंगे, ठीक। अगर आपने दूसरा देख लिया तो उसके बाद भी आप क्या कर लेंगे, पहला देख लेंगे। तो आगे हम बात करने वाले हैं इन तीनों State of Matter का, सॉलिड, लिक्विड और गैस का। तो हम क्या करेंगे, एक एक कॉलम बना के करेंगे और कंपैरेटिव स्टडी कर लेंगे एक साथ में। क्या कर लेंगे? कंपैरेटिव स्टडी कर लेंगे एक साथ में। तो आप लोग भी क्या करेंगे, इस तरीके से ही कॉलम बना के एक बार में ही कंपैरेटिव स्टडी कर लेंगे। ऐसे कॉलम बनाएंगे, इधर सॉलिड, इधर क्या करेंगे, लिक्विड करेंगे, इधर क्या करेंगे, गैस करेंगे। सॉलिड, लिक्विड, गैस। तो पहला जो कैरेक्टरिस्टिक्स है सॉलिड क्या है? The physical state of solid is, solid है क्या? सॉलिड है क्या? Solid is a state of matter. क्या है? मैटर की एक अवस्था है। Solid is a state of matter, state of matter in which, जिसमें क्या होता है, शेप एंड वॉल्यूम। दो वर्ड याद करेंगे, एक वर्ड शेप, दूसरा वर्ड वॉल्यूम। इसी दो वर्ड से हम तीनों की डिफिनीशन बता देंगे। बस आप दो वर्ड याद करेंगे, एक वर्ड शेप, दूसरा वर्ड वॉल्यूम। क्या? एक वर्ड शेप, दूसरा वर्ड वॉल्यूम। दो, दो, केवल दो वर्ड, दो कीवर्ड में तीनों डेफिनेशन कंप्लीट कर देंगे। क्या कर देंगे? तीनों हम क्या कर देंगे, डेफिनेशन कंप्लीट कर देंगे। पहला क्या है? Solid is state of matter in which, क्या है, in which shape, shape and volume. क्या? Shape and volume are fixed. क्या? Shape and volume are fixed.
सॉलिड क्या है? सॉलिड एक State of Matter है जिसमें शेप और वॉल्यूम फिक्स होता है, यानी आकार फिक्स रहेगा और आयतन फिक्स रहेगा। आकार का मतलब जैसा हमको तिरछा, तिकोना और घन की तरह और क्या है चतुर्भुज की तरह चिपटा जैसा दिख रहा है, वही क्या होता है, शेप होता है। वॉल्यूम मतलब जितना स्थान घेरता है, क्या जितना स्थान घेरता है, तो ये क्या होता है, शेप एंड वॉल्यूम क्या होता है, फिक्स होता है। क्या होता है, शेप एंड वॉल्यूम फिक्स। उसके बाद हम बात करते हैं लिक्विड की। क्या लिक्विड भी क्या है, लिक्विड है क्या चीज? लिक्विड Matter का एक स्टेट है, Matter की एक अवस्था है। क्या है, Matter की एक अवस्था है। लिक्विड क्या है, Matter की एक अवस्था है। आप इसमें भी लिखेंगे liquid is a state of matter. क्या है, liquid is also, also state of matter. क्या, State of Matter. यह भी Matter का एक स्टेट है इन विच जिसके पास शेप क्या होता है, फिक्स नहीं होता है, बस वॉल्यूम क्या होता है, फिक्स होता है। Volume is fix, volume is fix but shape is indefinite. क्या इनडेफिनिट? शेप is आसान लिखना हो तो not fix, क्या कर देंगे, not fix. ठीक, अगर एग्जाम्पल की बात करें, इसमें, इसमें हमारे पास क्या हो गया, इसमें हमारे पास पेन हो गया। क्या हो गया, मान लो हमने पेन रख लिया, इसमें हमने क्या रख दिया एग्जाम्पल में, एग्जाम्पल में हम वाटर रख दे रहे हैं। क्या रख दे रहे हैं, एच टू ओ। अगर हम गैस की बात करेंगे तो गैस भी क्या है, gas is also a state of matter. यह भी क्या है, एक State of Matter है जिसमें शेप एंड वॉल्यूम, क्या यानी आकार और आयतन, shape and volume both are, both are indefinite या बोथ not fix. क्या, बोथ not fix, दोनों क्या होते हैं, अनिश्चित होते हैं, दोनों क्या होते हैं, अनिश्चित होते हैं। अब इसके बाद दूसरी बात हम पढ़ेंगे कि, अ, फोर्स ऑफ अट्रैक्शंस, क्या पार्टिकल के बीच जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन लगता है वो किसमें ज़्यादा लगता है, किसमें कम लगता है। तो हम पढ़ेंगे, देखो सॉलिड के बीच फोर्स ऑफ अट्रैक्शन जो होता है पार्टिकल टू पार्टिकल, क्या force of attraction, force of attraction का मतलब होता है जो पार्टिकल को अपने पास क्या करता है, बाइंड करके रखता है। तो इसके बीच में क्या होता है, सबसे ज़्यादा होता है, इसके बीच क्या होता है, सबसे ज़्यादा होता है। और लिक्विड की बात करें तो इसमें जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होता है क्या होता है, ये इनसे क्या होता है, अ, किनसे, गैस से ज़्यादा होता है, लेकिन क्या होता है, सॉलिड से कम होता है। Force of attraction, force of attraction यानी अपने पार्टिकल को क्या करना, अट्रैक्ट करना। फोर्स ऑफ अट्रैक्शन मतलब अपने पार्टिकल को अट्रैक्ट करना। ठीक, यहाँ पर क्या रहेगा, गैस रहेगा। सबसे कम पार्टिकल पार्टिकल के बीच फोर्स ऑफ अट्रैक्शन किसमें लगता है, गैस में लगता है। किसमें लगता है, गैस में लगता है। और उसके बाद एक चीज बहुत इंपॉर्टेंट है, आपके एग्जाम में आता है, कंपटीशन एग्जाम में आता है कि साउंड क्या, साउंड की स्पीड किसमें ज़्यादा होती है? क्या साउंड की स्पीड किसमें ज़्यादा होती है? छोटी छोटी बहुत सारी बातें हैं, काफ़ी बातें आप जानते हैं, तो सारी बातों को हम कुछ थोड़ा सा नया करने की कोशिश कर रहे हैं कि जिन चीज़ों को आप नहीं जानते हो। साउंड की स्पीड, बाकी सारे जो कैरेक्टरिस्टिक्स हैं उसको हम बता देंगे, आप टेंशन मत लें। साउंड की स्पीड किसमें ज़्यादा होती है? साउंड की स्पीड सॉलिड में ज़्यादा होती है सबसे, लिक्विड में जो होती है साउंड की स्पीड जो होती है कम होती है, और गैस में क्या होती है सबसे कम होती है। क्या सबसे कम साउंड की स्पीड, क्या साउंड की स्पीड। अब आपके ये भी समझ में आएगा, ये भी याद आएगा कि अगर सॉलिड है तो सॉलिड में किसमें सबसे ज़्यादा होता है, तो सॉलिड में एक मेटल है उसका नाम है एल्युमिनियम। क्या है? एल्युमिनियम। सॉलिड में अगर सबसे ज़्यादा स्पीड ऑफ साउंड है, साउंड की स्पीड है, तो वह किसमें होती है? एल्युमिनियम में होती है। किसमें होती है? एल्युमिनियम में होती है। उसके बाद हम बात करते हैं लिक्विड, और लिक्विड में सबसे ज़्यादा होती है सी वाटर में। क्या होती है? सी वाटर में, समुद्री जल में होती है साउंड की स्पीड। अगर गैस की बात करें किस गैस में, तो सबसे ज़्यादा होती है एच टू गैस में। क्या साउंड की स्पीड, क्या साउंड की स्पीड। ये हम ऐसा जो है सब्सटेंस लिखे हैं जिसमें साउंड की स्पीड सबसे ज़्यादा होती है। उसके बाद ये हमारे पास क्या है, हमने तीन कैरेक्टरिस्टिक्स पढ़ा। क्या पढ़ा? तीन कैरेक्टरिस्टिक्स पढ़ा, तीनों कंपेरिजन किया। क्या किया हमने? कंपैरिजन किया। इसके बाद इसमें और भी कंपैरिजन है। सॉलिड के पास एक क्या होता है, मेल्टिंग पॉइंट होता है। उसके बाद वो जो मेल्ट होता है तो लिक्विड हो जाता है। लिक्विड के पास एक क्या होता है, बॉइलिंग पॉइंट होता है। क्या होता है? बॉइलिंग पॉइंट होता है, ठीक है। और उसके बाद डिफ्यूजन रेट के बात करते हैं, रेट ऑफ डिफ्यूजन। डिफ्यूजन क्या होता है? गैस में सबसे ज़्यादा होता है। क्या होता है? गैस में सबसे ज़्यादा होता है डिफ्यूजन, और लिक्विड में उससे कम होता है डिफ्यूजन, और उस लिक्विड में क्या होता है, कम होता है, सॉलिड में सबसे कम होता है। डिफ्यूजन का मतलब यह समझ लो कि जैसे आपके पास क्या है, पानी है, पानी में आपने नील डाला और वो क्या हो गया, उसके अंदर जो नील मिल रहा है पानी के अंदर, लिक्विड के अंदर लिक्विड जो मिल रहा है, यही चीज़ होती है डिफ्यूजन। और कमरे में आप क्या करें, सेंट की बाटल को खोल दो और वो क्या करे, पूरे कमरे में फैल जाए। गैस गैस में फैल रहा है, लिक्विड लिक्विड में फैल रहा है, सॉलिड सॉलिड में फैल रहा है, यही चीज़ क्या होती है, डिफ्यूजन होती है। क्या होती है? डिफ्यूजन। तो डिफ्यूजन क्या होता है, गैस में ज़्यादा होता है, तेज़ी से गैस गैस में मिलती है, लिक्विड में कम होता है, सॉलिड में न के बराबर होता है, डिफ्यूजन नहीं लगभग होता है, ठीक। ये हमारे पास क्या हो गए, चार कैरेक्टरिस्टिक्स हो गए। उसके बाद जो सामान्य कैरेक्टरिस्टिक्स है जो बुक बुक में दिए हैं वो तो सब आपको मिलेंगे। और अगर आपको कोई समस्या है, कोई डाउट है तो आप कमेंट जरूर किया करें, आपके हर कमेंट का हम रिप्लाई करेंगे।
कोई भी समस्या है, वीडियो अच्छी लगी तो डियर स्टूडेंट वीडियो को लाइक करो, शेयर करो, चैनल पर पहली बार आए हो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। अगली वीडियो हम इसके बाद थर्ड वीडियो में हमारा क्या रहेगा, how to matter change our state, matter कैसे अपना स्टेट चेंज कर सकते हैं, तो आगे हम डिस्कस करेंगे। हम कोशिश करेंगे थ्री वीडियो में इसको क्या करें, फिनिश कर दें और आपके समझ में भी आ जाए। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए टेक केयर, पढ़ाई करते रहिए। वीडियो अच्छी कर तो लाइक, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर जरूर करें और चैनल पर नहीं नए आए हैं तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस कर दें।